हम अभी वेलकम टू दा खन्ना टाइम्स टीवी हम अभी यहां पर डिस्टिक्ट शैजांपुर में हैं खोटार में यहां पर हम यहां पर बाला जी दर्वार में हैं गुरुजी हैं हमारे साथ जिनका पूरा जीवन अपनी विरासत धर्म का परचार के लिए कि इन्होंने लगा दिया अपनी सरकारी नौकरी शोड़ी और बच्चों को दर्म के साथ जोड़ रहे हैं अपनी विरासत को क्यों कायम कर रहे हमारी टीम का सोभाग्या हुआ हम गुरुजी के चर्णों में पहुंचे हैं अजी गुरुजी नम्शकार जी आप बगड़ी इस सबसे पहले आप शोड़ में अपने सीमन के बारे बताएं अब कहां के रहने बाले हैं गुरु दक्षण कहां से ली चोटा-चोटा पता दी जन्म मोल जन्म भूमी कानपुट धिस्टिक और गाउं मेरा मंधना मंधना का मैं भूल निवाची और मंधना में रहते हुए मैं दोच अबनाने के लिए निकल पड़ा और आज वही मेरे अंदर के उदगार और भावend कि हमारे देश के अंदर शनात्रम धर्म का प्रजुलित होता हुआ दीप कभी शांत नहों पाए उसके लिए मैं चला करता हूँ अब ये जो आपका सथान बना हुआ है खुटार में बाला जी दर्वार उसके बारे थोड़ी गणकारी थे बाला जी दर्वार ये पूर्ड जगे तो बनी है आश्रम का शूप नाम है शी गुलाहनात आश्रम और शी बाला जी का दर्वार है अनमंत जी का और यहां पर आप कितरे साल से हैं घुरु जी यहां पर मुझे चार साल हो गए तीक और जो यह अब बंडारा करा रहे हैं महाजज्य करा रहे हैं उसकी बारे बताएं शत्ताइश वीच तारिक्षे में कलश यात्रा हो करके और महालक्षमी नारायन यज्य का आयोजन है बरेक उठार के शमस्त गढ़ मान्य नागरिक जन्मानश आवाम प और 26 तारिक तक चलेगा 27 को भंडारा है तो जो भी हमारे भगत भगवान छेत्री जन्मानश है वो सहर साके प्रभु के प्रशाद को ग्रेंड करेगा और आनंद लेगा श्रीयज्य भगवान का यह जो बाला जी तरवार है इसका निर्मान कारे होने वाला है चार दिवारी भी होने वाली है तलाब का भी काम होने वाला है जो उत्तरपरदेश के मुख्यमंत्री हैं बाबा देते हैं राद्योगी जी उनको अब थोड़ा निवेदन करें किसके लिए गरांट आए और लंगर स्थान बने क्यात्रियों के रहने के लिए बने और तलाब का निर्मान क रहा हो तलाब में तो मच्छ घंदा है मचलियां पलवाली है प्राता धर्शन यह तू और योगी जीशे मिलने की प्रवल लिक्चाव हो रही है क्या लंगर की बहुस्ता करा दे आवाज करा दे जो हमारे पितामे शदन के नामचे हो जाए जिसमें भयो व्रत आकर के अपन किसान इस वक्त परिशान है उसके बारे ठोड़ा नवेदन करें हम भारत के राजा है जो प्रदानमंत्री जी उनको थोड़ा नवेदन करें के थोड़ा किसानों पर तर्स खाए मैं तो चाहता हूं कि जो शब्राठ हमारे मोदी जी यह कुछ भी इनकी शंग्या दे ली जा कि महवल और एक शांत हो जाएंगे कि शानन दाता है प्रकत को जोत के उत्यार करता है पूरे आवाम को देता है तो उसके साथ लिए जाके एक बार भोजन भी पाले बैटके तो मेरा सो पर्शेंट अन्रुमान है कि हमारे अननदाता शांत हो जाएंगे और प्रजाग मित्री जी शी मोदी जी आम आवाम के शाद मिलके भोग पुशाद तो ले ले ताकि जनता भी समझे कि मिला राजा मेरी इस्तितियों को देख करके मेरे शाहत हुआ जो गुरुजी 702 किसान वहां पर शीद हो चुके हैं उनकी आत्मक शांती के लिए वागवान को थोड़ा प्रातना कर देख को अब मेरे शब्दों को अगर उन तब पहुंच जाएंगे तो अच्छा होगा वह प्रातना कर ले और जहां तक हो सके जो पढ़े हुए उनके पतिक शदभाव के इनको तमाम आदेश कर देने चाहिए तो करशक मान लेगा वो तो अथिक्चित भी हैं जो शिक्चित भी हैं वो सब एक ही लाइन में चलने हैं तो मोदी जी अपने विचारों उद्धकारों को किशानों के प्रदियर समर्पड कर दें एक ही बार तो यह आवाम शांत हो जाएगा पूरा देश खुशाल हो जाएगा जो जिन परहस्तियों गुजर रहा है इस शी हमें बहुत अच्छा लगा जोजी ने बहुत ही शौड तरीके में बोली हैं और इससे बड़ा एक पिता अपने बच्चों को क्या सिक्षा दे सकता हैं बहुत अच्छा लगा हम भी उत्तरपरदेश के मुख्यमंत्री को निवेजन करते हैं कि सतान का निर्मान का रहा होने जाए आप यहां पर धन राशी जारी की जाए ताके यहां पर 24 गंटे लंगर चले और तलाब का भी काम होने वाला है जै जवान जै कि अबार महादे जैसे रिराव जैसे रिराव